Hello friends, welcome to my YouTube channel English with Maya. And कैसे हैं सभी लोग? आई होप अच्छे होंगे फ्रेंड। फ्रेंड हमारी सीरीज चल रही है english language की, जिसमें हम लोग वोकैब पढ़ रहे हैं, phrasal verbs. आज हमारा प्रैक्टिस सेट फोर है। ओके, तो हम इसमें जितने भी मोस्ट इम्पॉर्टेंट आपके phrasal verb हैं उनको हम लोग पढ़ रहे हैं, जो कि सारे एग्जाम्स के लिए बिल्कुल मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, चाहे वो टीचिंग्स एग्जाम में TGT, PGT या प्राइमरी लेवल, सुपर टेट या कुछ भी हो, या फिर All one day exam में चाहे एसएससी लेवल का हो या कोई सा एग्ज़ाम हो, सबके लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट बन जाता है। ओके फ्रेंड, तो चलिए फ्रेंड्स क्लास को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। तो चलिए फ्रेंड्स देखते हैं। अभी तक हम लोगों ने सिक्सटी phrasal verb पढ़ चुके हैं तीन प्रैक्टिस सेट में। आज हम लोग सिक्सटी वन से कवर करने वाले हैं। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखते हैं डन फॉर, डन फॉर या फिर डन इन, इनका मतलब क्या होता है? बी रुइंड, मतलब कोई चीज़ क्या कर देना, कोई चीज़ को नष्ट कर देना या फिर ख़राब कर देना। ओके, तो इसका मतलब होता है डन फॉर या डन इन का मतलब होता है कोई चीज़ को नष्ट कर देना या फिर ख़राब कर देना। ओके, तो रुइन मीन्स क्या होता है? बर्बाद करना या फिर नष्ट करना। तो देखते हैं फॉर एग्जांपल से, he appears to be done for since he has lost heavily in gambling. देखिए इसका मतलब ये है, ही अपीयर्स उसे प्रतीत होता है या फिर दिखाई पड़ता है, टू बी डन फॉर कि उसने नष्ट कर दिया है, है ना, उसे प्रतीत होता है कि उसने सब कुछ अपना नष्ट कर दिया है। सिंस कैसे, he lost, he has lost heavily in gambling. Friend gambling means क्या होता है? जुआ। जुआ आप जानते हैं ना, जुआ खेलना जो ताश पत्ता होता है वही, ठीक है, जिसमें लोग पैसे लगाते हैं। तो वही बात कही गई है कि उसने बहुत तेज़ी से जुआ खेलने में अपना सारा कुछ जितना भी उसके पास था उसने सारा कुछ नष्ट कर दिया या फिर खो दिया। ओके, तो ये मतलब होता है डन फॉर या फिर डन इन का। ओके, तो ये आप लोग अच्छे से याद रखेंगे, डन फॉर या डन इन का मतलब हो जाएगा बी रुइन, मतलब हर चीज़ को बर्बाद कर देना। ओके, चलिए देखते हैं next one, draw up. Draw up का मतलब क्या होता है? ड्रा मीन्स तो आपको पता है, कोई चीज़ ड्रा करना, लिखना, है ना, या लाइन खींचना, वैसे होता है ना, तो उसी का मतलब समझ। ड्रा अप का मतलब होता है टू राइट, मतलब कोई चीज़ को क्या करना, लिखना, राइट करना। कंपोज करना भी वही मतलब होता है, लिखना। ड्राफ्ट मतलब भी वही होता है, ठीक है। तो इसका मतलब आप समझ लीजिए, ड्राफ्ट का मतलब होता है कोई चीज़ को कंपोज करना या फिर लिखना। ओके, चलिए देखते हैं फॉर एग्जांपल से, I was busy drawings up plans for the new course.
आई वॉज बिजी, मैं बिजी था, किसमें? ड्राइंग अप प्लान्स, मतलब अपने प्लान्स को लिखने में, फॉर द न्यू कोर्स, कैसे? न्यू कोर्स के लिए जो भी प्लान्स थे मेरे, उस, उसको लिखने में मैं क्या था? बिजी था। ठीक है, तो यहाँ पे जो ड्राइंग्स अप है इसका मतलब क्या हो गया? टू राइट या फिर टू कंपोज। ओके, तो बात क्लियर हो गई ना। तो आपको याद रखना है ड्रा अप मीन्स क्या होता है, टू राइट करना या फिर कंपोज करना या फिर ड्राफ्ट करना। ओके, चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट। देखिए ड्रॉ ऑन या फिर अपॉन, या तो ड्रॉ ऑन आ सकता है या फिर ड्रॉ अपान आ सकता है। ओके, तो ये दोनों का ही मतलब क्या होता है, टू गेट मनी फ्रॉम, मतलब पैसे के लिए क्या करना, पैसे के लिए भागना, है ना, पैसे पाना, पैसे के लिए बस अपना सब कुछ। ठीक है, तो he was able to draw on vast reserves of talent. क्या किया उसने, वो एबल था, मतलब उसके अंदर एबिलिटी थी, क्या करने के लिए, draw on to get money from, पैसा कमाने के लिए, वास्ट रिजर्व्स ऑफ टैलेंट, मतलब उसके अंदर फुल रिजर्व टैलेंट था, क्या करने के लिए, पैसे कमाने के लिए। Okay, to get money from, उसके अंदर ऐसी क्वालिटी एबल थी, उसकी एबिलिटी थी। ओके, बात क्लियर हो गई ना। तो आपको याद रखना है ड्रॉ ऑन या फिर ड्रॉ अपान आ जाए, दोनों का ही मतलब क्या हो जाए, to get money from. Okay, तो ये बात आप लोग अच्छे से याद रखेंगे। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट एग्जाम्पल। देखिए ड्रॉप इन, अब ड्रॉप इन का मतलब क्या होता है, to pay a short visit. Drop means तो आप जानते हैं ना, कोई चीज़ को स्टॉप कर देना या फिर, है ना, या फिर एकदम आगे निकल जाना। तो इसमें क्या है, to pay a short visit, to pay a short visit, इसका मतलब क्या हो गया, कोई चीज़ शॉर्टली तरीके से, मतलब उस काम को या फिर कहीं जाना, ओके, विजिट करना, कैसे, बिल्कुल शॉर्ट तरीके से। ओके, तो I thought I would just drop in and see how you were. मैंने सोचा कि I had just drop in, कि मैं इसको क्या कर दूं, ड्रॉप इन कर दूं, छोड़ दूं, and see how you were, है ना, जैसे कि तुम थे। बात क्लियर हो गई ना। तो ड्रॉप इन का मतलब क्या हो जाएगा, to pay a short visit. क्या हो जाएगा friend, to pay a short visit. Okay, तो ये बात आप लोगों को अच्छे से याद रख लेना है, to pay a short visit. ठीक है, चलिए अब हम लोग देखते हैं नेक्स्ट।
देखिए अब है हमारा क्या सेंटेंस, ड्रॉप आउट। क्या है? ड्रॉप आउट। ठीक है, अभी हमने पढ़ा है ड्रॉप इन, अब हम लोग पढ़ेंगे ड्रॉप आउट। तो ड्रॉप आउट का मतलब क्या होता है? Retire in the midst of doing something, मतलब कोई काम करने से क्या कर देना, बीच में ही कोई काम को क्या कर देना, छोड़ देना या रिटायर कर देना। ठीक है, तो वो होता है क्या, ड्रॉप आउट कर देना। मतलब कोई काम अगर हो रहा है कंटिन्यू, उसको बीच में ही क्या कर देना, ड्रॉप आउट कर देना, बीच में ही क्या कर देना, छोड़ देना। ओके, तो ये होता है आपका ड्रॉप आउट। फॉर एग्जाम्पल देख लेते हैं, she could not qualify for the selection as she dropped out while the race was in progress. She could not qualify for the selection, मतलब वो सिलेक्शन में क्वालिफाई नहीं हो सका, जबकि ही ड्रॉप्ड आउट, है ना, ही dropped out while the race was in progress, जबकि उसकी जो ए, रेस थी कैसे थी, ड्रॉप आउट थी, मतलब उसने अपनी रेस को बीच ही में ही छोड़ दिया था, जो कि प्रोग्रेस हो रही थी उसकी रेस, प्रोग्रेस होने में ही उसने क्या कर दिया था, अपने रेस को क्या कर दिया था, ड्रॉप आउट कर दिया था। ओके, क्योंकि वो क्यों, क्यों मतलब क्वालिफाई नहीं हो सका, क्योंकि वो उसने अपनी रेस को क्या कर दिया, बीच में ही छोड़ दिया था। ठीक है, इसीलिए वो क्वालिफाई सिलेक्शन में नहीं हो सका। ओके, चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट वन। नेक्स्ट वन है आपका फॉल बैक। अब फॉल बैक का मतलब क्या होता है, फॉल मीन्स तो आपको पता है गिरना होता है, बैक मीन्स पीछे, तो क्या कर देना, फॉल बैक का मतलब क्या होता है, रिट्रीट करना। क्या फ्रेंड होता है, रिट्रीट करना। ओके, ये होता है आपका फॉल बैक। ओके, तो इसका मतलब ये हो जाता है कि पीछे हटना। क्या हो जाता है फ्रेंड, पीछे हटना। ओके, ये हो जाता है आपका फॉल बैक। ओके, तो देख लेते हैं फॉल बैक मतलब पीछे हटना, कोई काम से पीछे हटना है। ठीक है, for example the rioters fell back when the police arrived, है ना, जो राइटर्स थे वो क्या कर गए, पीछे हट गए, जबकि पुलिस जैसे ही पुलिस, पुलिस वहाँ पहुँची। ओके, वैसे जो राइटर्स थे वो क्या कर गए, पीछे हट गए। ओके, ये हो जाएगा आपका फॉल बैक। फॉल बैक का मतलब क्या होता है, फॉल बैक का मतलब होता है पीछे हटना। क्या होता है फ्रेंड, पीछे हटना। ओके, ये होता है आपका फॉल बैक। ठीक है, रॉयटर्स मीन्स क्या होते हैं, गुंडे होते हैं जो मतलब दंगा करते हैं। ओके, उन्हें कहते हैं क्या, या क्रिमिनल्स बोल सकते हैं। ठीक है, चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट वन क्वेश्चन को।
अभी हम लोगों ने पढ़ा फॉल बैक, अब हम लोग पढ़ने वाले हैं फॉल बैक ऑन। क्या पढ़ने वाले हैं? फॉल बैक ऑन, ठीक है। तो फॉल बैक ऑन का मतलब क्या होता है? फॉल बैक ऑन का मतलब होता है किसी पे डिपेंड रहना, डिपेंड ऑन, किसी पर क्या रहना, डिपेंड रहना, मतलब हर चीज़ों के लिए उसी पर ही क्या करना है, निर्भर रहना। ओके, वो क्या होता है? वो होता है फॉल बैक ऑन। ओके, चलिए देख लेते हैं। You must save money to fall back on it in old age. You must save money मतलब हमें अपनी मनी को क्या करके रखना चाहिए, सेव करके रखना चाहिए। Fall back on in it in old age, ताकि हम अपनी ओल्ड एज पर किसी पर निर्भर ना रहें, किसी पर डिपेंड ना रहें। तो इसलिए हमें जो भी हमारे पास मनी है उसको क्या करके रखना चाहिए, सेव करके रखना चाहिए। ओके, तो आपको पता चल गया ना, फॉल बैक ऑन का मतलब होता है क्या, डिपेंड ऑन, किसी पर डिपेंड होना। ओके, चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट वन क्वेश्चन को। फॉल ऑफ। अब फॉल ऑफ का मतलब क्या होता है देख लेते हैं। फॉल ऑफ का मतलब होता है डिक्रीज इन नंबर। क्या होता है फ्रेंड? डिक्रीज इन नंबर, ये होता है आपका फॉल फॉल ऑफ। ओके, मतलब कोई नंबर को क्या कर देना, घटाना। क्या करना फ्रेंड? घटाना। गेट सेपरेटेड मतलब किसी से अलग होना। दो मीन्स हो जाएंगे, एक हो जाएगा आपका किसी नंबर रिड्यूस कर रहे हैं या फिर डिक्रीज कर रहे हैं, ठीक है। और सेकंड क्या हो जाए, गेट सेपरेटेड या फिर किसी चीज़ से क्या होना, सेपरेट होना, मतलब कि अलग होना। ओके, चलिए देखते हैं for example, in the wake of the roof tragedy the admission in the school have fallen off, है ना। जो wake of the roof tragedy of the the admission in the school, school के एडमिशन में जो रूफ जो the wake of roof tragedy थी वो क्या हो गई, फैलन ऑफ हो गई, मतलब कि क्या हो गई, अलग हो गई या फिर डिक्रीज हो गई, ठीक है, घट गई। ओके, तो ये क्या हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा फॉल ऑफ। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट वन क्वेश्चन को। देखिए फॉल आउट। अब फॉल आउट क्या होता है देख लेते हैं। फॉल आउट का मतलब होता है क्वेरल, किसी से क्या करना, किसी से लड़ाई झगड़ा करना। ये क्या होता है फ्रेंड, ये होता है आपका फॉल आउट करना। क्या होता है, किसी से लड़ाई झगड़ा करना, ये होता है आपका फॉल आउट। ओके, चलिए देख लेते हैं इसका फॉर एग्जाम्पल देखते हैं। The two friends appear to have fallen out over a minor issue, मतलब जो दो फ्रेंड्स थे वो क्या कर रहे थे, अपने एक माइनर इशू पे क्या कर रहे थे, लड़ रहे थे। कोई उनका क्या था, कोई माइनर इशू था, ओके, कोई बात थी उस पर वो क्या कर रहे थे, वो आपस में क्या कर रहे थे, झगड़ रहे थे, क्वेरल कर रहे थे। ओके, बात क्लियर हो गई ना। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट वन क्वेश्चन को।
देखिए फॉल इन विद, ठीक है, फॉल इन विद, तो फॉल इन विद का मतलब क्या होता है फ्रेंड? फॉल इन विद का मतलब होता है क्या? एग्री विद। क्या होता है फ्रेंड? एग्री विद मतलब किसी से क्या करना, किसी के साथ सहमति व्यक्त करना या फिर किसी से राजी होना या फिर किसी से सहमत होना। तो ये क्या हो जाता है? फॉल इन विद हो जाता है, ठीक है, किसी के साथ क्या करना, सहमत होना। ओके, ये हो जाता है आपका फॉल इन विद हो जाता है। ओके, चलिए देखते हैं। Instead of challenging the lie she fell in with their views. Instead of challenging मतलब झूठ बोलने के चैलेंज में she fell in with their views, उसके व्यूज़ पर वो क्या हो गया, जैसे ही वो झूठ बोल रहा था उसके व्यूज़ पर वो क्या करा, उसकी मतलब देखने पर वो क्या कर गया, उससे वो एग्री हो गया, राजी हो गया उस पर, ठीक है। तो ये क्या हो गया आपका fall in with. Fall in with का मतलब आप बस इतना समझ लेंगे क्या होता है, एग्री विद, किसी से सहमति व्यक्त करना। ओके, चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट वन क्वेश्चन को। फॉल थ्रो। अब फॉल थ्रो का मतलब क्या होता है देख लेते हैं फ्रेंड। फॉल थ्रो का मतलब होता है टू रिमेन इनकम्प्लीट, मतलब कोई काम क्या कर रहा है ना, शेष रह जाना या इनकम्प्लीट होना, ओके, या फिर फेल हो जाना। इसका मतलब क्या होता है, फॉल थ्रो का ये मतलब होता है। फॉल थ्रो का मतलब क्या हो जाएगा, कोई काम इनकम्प्लीट रह जाना, कोई चीज़ रह जाना, टू रिमेन इनकम्प्लीट या फिर फेल होना, ये होता है आपका फॉल थ्रो। ओके, चलिए फॉर एग्जांपल देख लेते हैं। For want of sufficient funds your new project is likely to fall through. For want of sufficient funds your new project is likely to fall through, है ना। जो कुछ फंड था उसके न्यू प्रोजेक्ट में, ठीक है, तुम्हारे जो न्यू प्रोजेक्ट का जो फंड था फॉर वांट, ठीक है, इज लाइकली फॉल थ्रू, वो क्या रह गया, मतलब कि वो इनकम्प्लीट रह गया है, ठीक है। जो आपके फंड्स का मतलब न्यू प्रोजेक्ट का जो फंड्स का कुछ थोड़ा सा फंड्स था वो अब क्या रह गया है, वो थोड़ा सा इनकम्प्लीट रह गया है या फिर फेल हो गया है। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट वन क्वेश्चन को। फॉलो अप। फॉलो अप का मतलब क्या होता है देख लेते हैं। Pursue after the first attempt, क्या होता है, pursue of the first attempt, ये होता है आपका क्या, फॉलो अप, है ना।
मतलब कि फर्स्ट अटैम्प्ट में ही कोई चीज़ पाने की कोशिश करना। फर्स्ट अटैम्प्ट में ही, मतलब कोई जैसे आप कोई एक एग्ज़ाम दे रहे हैं, ठीक है, तो उसमें आप जैसे पहली बार उसको एग्ज़ाम दे रहे हैं तो आप सोचते हैं कि बस पहली बार में ही मेरा एग्ज़ाम ये क्लियर हो जाए। तो आप क्या रख रहे हैं, पहले अटैम्प्ट में कोई चीज़ अपनी नौकरी पाने की इच्छा रख रहे हैं, तो वो क्या होता है आपका फॉलो अप। क्या होता है फ्रेंड? फॉलो अप, ठीक है, पाने की आप इच्छा रख रहे हैं, पाने की कोशिश कर रहे हैं, तो वो बन जाता है आपका फॉलो अप। ओके, तो चलिए देख लेते हैं। For example, the idea has been followed up by a group of researcher, है ना। The idea has been followed up by a group of researcher, मतलब जो ग्रुप में जो रिसर्चर थे, ठीक है, वो क्या सोच रहे थे कि उनका आइडिया पहली बार में क्या हो जाए, फॉलो हो जाए, ठीक है, मतलब पहली बार में क्या हो जाए, काम कर जाए। जो वो रिसर्च करने की कोशिश कर रहे हैं वो पहली अटेम्प्ट में ही वो चाहते हैं कि वो, वो कोशिश, मतलब जो कोशिश कर रहे हैं वो पहली बार में सक्सेस हो जाए। ओके, तो ये हो गया आपका फॉलो अप। अब तो याद रहेगा ना फॉलो अप। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट वन क्वेश्चन को। देखिए फ्रेंड, सेशन चल रहा है, आप इसको लाइक ज़रूर किया करें, ओके, और अपने फ्रेंड में शेयर ज़रूर किया करें ताकि जो ये सीरीज चल रही है, जो ये वोकैब चल रही है, इसका सब लोग लाभ उठा सकें। ओके, चलिए देख लेते हैं next one question. Get ahead, हमारा phrasal verb है गेट अहेड। गेट अहेड का मतलब क्या होता है? गो फॉरवर्ड। क्या होता है फ्रेंड? गो फॉरवर्ड, है ना। ये होता है आपका get go forward, get ahead. Get ahead का मतलब क्या होता है? कोई चीज़ क्या करना, फॉरवर्ड करना। कोई चीज़ क्या करना फ्रेंड, फॉरवर्ड करना, मतलब कोई चीज़ आगे पहुंचा देना। ओके, ठीक है। तो you can get ahead of your rivals only by hard work, मतलब सिर्फ आपका जो हार्ड वर्क ही ऐसा था, केवल हार्ड वर्क ही ऐसा था जो जिसको मतलब कि जिसको तुमको क्या कर दिया उसने बहुत आगे तक पहुंचा सकता है। ठीक है, तुम्हारे अंदर जैसे ज़्यादा हार्डवर्क करने की इच्छा है, हार्डवर्क कर सकते हैं, तो जो हार्डवर्क हार्डवर्क है वही आपको क्या कर सकता है, आपको नौकरी पाने के लिए प्रोत्साहित कर सकता है, आपको नौकरी पाने में आपको सक्सेस दिला सकता है। ओके, तो वही बात बोल रहे हैं, गेट अहेड, गो फॉरवर्ड, आगे तक आपको पहुंचा सकता है। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट वन क्वेश्चन को। गो एलोंग। अब गो एलोंग क्या होता है? बी फ्रेंडली होना। कोई चीज़ क्या करना, बी फ्रेंडली। गो अलोंग का मतलब होता है किसी से फ्रेंडली व्यवहार करना। कैसा व्यवहार करना फ्रेंड? फ्रेंडली व्यवहार करना। ओके, तो ये होता है आपका क्या, ये होता है गो एलोंग। ओके, दोस्ताना व्यवहार करना, फ्रेंडली व्यवहार करना। They just can't get along together because of temperamental difference. Okay, वे जो थे क्या थे, एलोंग टुगेदर मतलब साथ साथ, एक साथ क्या नहीं कर सकते थे, नहीं जा सकते। गेट एलोंग मतलब कि फ्रेंडली टुगेदर मतलब वो साथ साथ फ्रेंडली बिहेव नहीं कर सकते थे अभी, बिकॉज ऑफ टेम्परामेंट, क्योंकि उनके अंदर क्या था, टेम्परामेंटल डिफरेंस था। ओके, चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट वन क्वेश्चन को। गेट एट, अब गेट एट का मतलब क्या होता है, रीच करना या फिर अंडरस्टैंड करना। कोई चीज़ क्या करना, रीच करना। ओके, ये होता है आपका क्या, गेट एट, रीच करना या फिर अंडरस्टैंड करना या फिर कोई चीज़ मतलब वहाँ तक पहुँचाना या पहुँच करना या फिर वहाँ तक पहुँचना या फिर कोई चीज़ को समझना। ठीक है, ये होता है आपका get at. It is very difficult to get at the truth, मतलब आपको सच जानने के लिए बहुत सारी कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है, सच को समझने के लिए बहुत सारी कठिनाइयाँ क्या करनी पड़ती है, झेलनी पड़ती हैं। ओके, ये हो गया आपका गेट एट मतलब अंडरस्टैंडिंग होना। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट वन क्वेश्चन को। देखिए गेट अवे, अब गेट अवे का मतलब क्या होता है देख लीजिए। गेट अवे का मतलब होता है स्केप करना, मतलब भाग जाना। ठीक है, और यहाँ पे देखिए गॉड नहीं है, दे गॉट अवे है, क्या है, गॉट। ओके, इसका सेकेंड फॉर्म गेट का क्या हो जाता है, गॉट। तो they got away on scooter, वे क्या हो गया, वो स्कूटर से फरार हो गया, मतलब कि भाग गए। ठीक है, वो इस, वे स्कूटर से क्या हो गए, भाग गए। ठीक है, तो गेट अवे का मतलब क्या होता है, स्केप करना, मतलब कि भाग जाना। ओके, बात क्लियर हो गई ना। चलिए देख लेते हैं next one, get away with. अब गेट अवे ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, वैसे हैं तो सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट, लेकिन देख लीजिए ये एग्जाम में आया हुआ get away with. Get away with का मतलब होता है विदाउट बीइंग पनिश्ड और विद लिटिल पनिशमेंट, मतलब होता है बिना ही कोई पनिशमेंट के, ठीक है, भाग जाना या फिर उनको बिल्कुल थोड़ी सी पनिशमेंट मिलना, लिटिल पनिशमेंट। ओके, तो ये इसका गेट अवे विद का मतलब होता है विदाउट, बिना पनिशमेंट के या फिर बिल्कुल थोड़ा सा पनिशमेंट मिलना, जरा सा पनिशमेंट उसको मिलना। ठीक है, ये होता है आपका get away with. For example देख लेते हैं, although his fault was serious he got away with light punishment.
यद्यप हिज फॉल्ट वाज सीरियस, यद्यप उसका जो फॉल्ट था वो क्या था, सीरियस था। He got away with light, लेकिन फिर भी उसको क्या मिला, उसको जो पनिशमेंट मिला बिल्कुल with light, away with light, got away with light, बिल्कुल लाइट पनिशमेंट उसको मिला, मतलब वो बिना पनिशमेंट के ही रह गया है, जैसे मान लो उसको पनिशमेंट मिला ही ना हो, ठीक है। ये बात मतलब उसने जो भी फॉल्ट, उसने जो भी गलती की थी वो एक ऐसी थी बिल्कुल सीरियस था, मतलब जानबूझ के उसने गलती की, पनिशमेंट मिला, जैसे लगता था उसको पनिशमेंट दिया ही नहीं गया, ठीक है। ये मतलब हो गया आपका गेट अवे विद, मतलब विदाउट पनिशमेंट। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट वन क्वेश्चन को, गेट ऑन। अब गेट ऑन का मतलब क्या होता है फ्रेंड, देख लीजिए। गेट ऑन का मतलब होता है कोई चीज़ प्रोग्रेस करना। क्या करना फ्रेंड, कोई चीज़ प्रोग्रेस करना। प्रोग्रेस करना मतलब क्या होता है, कोई चीज़ बढ़ावा मिलना या बढ़ावा होना, विकास करना, ठीक है, वो होता है क्या, गेट ऑन। गेट ऑन का मतलब क्या हो जाएगा, प्रोग्रेस करना। ओके, तो देख लेते हैं। For example, how is your son getting on with your study, how is your son, कैसे तुम, है ना, तुम्हारा जो पुत्र है, getting on with your study, अपनी पढ़ाई पर प्रोग्रेस कर रहा है, ठीक है। कैसे तुम्हारा जो पुत्र है वो अपनी पढ़ाई पर प्रोग्रेस कर रहा है या फिर विकास कर रहा है, ठीक है, ग्रो कर रहा है। ओके, ये होता है आपका गेट ऑन। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट वन क्वेश्चन को, get on with. Get on with का मतलब क्या होता है, गेट ऑन विद का मतलब होता है लिव टुगेदर, मतलब साथ साथ रहना, पुल विद, है ना, साथ साथ रहना या फिर खींचना। पुल विद का मतलब वही होता है साथ साथ रहना या खींचना, ठीक है। तो both husband and wife are getting on well with each other, मतलब जो हस्बैंड एंड वाइफ दोनों ही ऐसे होते हैं जो एक दूसरे को हमेशा मतलब साथ साथ एक दूसरे के रहते हैं या फिर अपने जीवन की जो डोर होती है उसको साथ साथ ही खींचते हैं, ठीक है। ये इसको हम क्या बोलते हैं, गेट ऑन विद। ओके, तो गेट ऑन विद का मतलब पता चल गया ना, गेट ऑन विद का मतलब होता है क्या, लिव टुगेदर, साथ साथ रहना या फिर अपनी ज़िंदगी के जो भी पल्स हैं वो साथ साथ काटना। ओके, चलिए तो देख लेते हैं आज का लास्ट वन क्वेश्चन है, गेट ओवर। अब गेट ओवर क्या होता है, रिकवर फ्रॉम इलनेस और शॉक, रिकवर फ्रॉम इलनेस और शॉक या फिर कम ओवर। गेट ओवर का मतलब होता है कोई जैसे बहुत लंबी बीमारी से क्या हो रहा हो, रिकवर हो रहा, मतलब कि उसको राहत मिल रही हो, ठीक है, वो ठीक हो रहा होगा, तो उसे हम क्या बोलते हैं, गेट ओवर। कोई भी बीमारी से क्या होना या फिर कोई शौक से रिकवर होना, ओके, वो होता है आपका गेट ओवर। ओके, तो देख लेते हैं इसका। For example, he is still trying to get over the financial crisis. He is still trying मतलब वो जब भी ट्राई कर रहा था क्या, मतलब जैसे ही वो अपने फाइनेंशियल क्राइसिस से क्या कर रहा था, रिकवर हो रहा था, ठीक है। फाइनेंशियल जो क्राइसिस थी उससे वो क्या हो रहा था, वो मतलब रिकवर करने की कोशिश कर रहा था, स्टिल ट्राइंग, ठीक है, कोशिश कर रहा है। ओके, तो फ्रेंड आपके आज top ten, top twenty most important जो phrasal verbs थी वो हो चुकी हैं, हम लोग पढ़ चुके हैं। तो आज से आपके 80 phrasal verb कंप्लीट हो गए हैं, बची हैं 120। ओके, तो वो भी 4-5 और सेशन हो गए, उनमें आपको सारे phrasal verb आपके सारे कंप्लीट हो जाएंगे। डेली हम लोग करते हैं सिर्फ 20 मोस्ट फ्रेज, phrasal verb को, ठीक है। अगर ज़्यादा करवाए जाएंगे तो आपके बाउंस हो जाएगा और आपको ज़्यादा ही चीज़ें याद नहीं रहेंगी, इसीलिए हम कोशिश करते हैं कि थोड़ा-थोड़ा चीज़ें करवाने की ता-, ताकि आपको वो चीज़ें बिल्कुल अच्छे से याद रहें। ओके फ्रेंड, तो चलिए फ्रेंड्स शेयर कर दिया करें इस क्लास को और अपना फीडबैक ज़रूर दिया करें ताकि हमें पता चले कि आपको ये क्लास कितनी अच्छी लगती है या फिर कितनी बेनिफिशियल है आपके लिए। ओके फ्रेंड, तो चलिए फ्रेंड्स अब क्लास को ओवर करते हैं। ओवर करने से पहले अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। Thank you so much.